आज वीडियो में हम बात करेंगे अगर आपको डेली युनिवर्सिटी से अफिलेटेट कॉलिज आई जाई पैस में यानि इंदरा गांधी इंसिटिक्ट फिजिकल एजुकेशन और स्पोर्स साइंसेस कॉलिज में बिएसी इन फिजिकल एजुकेशन कोर्स में एड्मिशन लेना है तो उसका कम्प्लीट एड्मिशन प्रोसेस क्या है सेशन 20, 23, 24 के लिए तो चलिए वडियों स्टार्ट करते हैं सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ कि आईजियाई पैस कॉलिज में अगर आपको बिएसी इन फिजिकल एड्मिशन लेना है तो वो आपका C.U.E.T. के थू होगा ठीक है C.U.E.T. के बारे में आप लोग जानते हैं common university entrance test है जिसमें बहुत सारी universities का एक ही single entrance exam होता है तो आपका जो return test होगा वो C.U.E.T. के थू होगा और आगे के जो processes होगे वो सारी चीज़ें आपको डिटेलर बताऊंगा तो पहले पूरे process को समझ लेते हैं यह देखिए आप लोग screen पर देख सकते हैं आपका जा दो basis पर होगा एक C.U.E.T. का score यानि आपका एक return entrance test होगा जिसका weightage 50% है और दूसरा performance based test जिसका weightage 50% है performance based test क्या है इसमें दो चीज़े आती है एक तो आपके sports certificate जो के 30% के होगे और दूसरा आपका physical fitness test होगा जो के 20% का होगा तो यह मिला कर पूरा 100% हो जाता है क्या क्या बता है मैंने आपको C.U.E.T. का score आपका यानि कि आपका एक return entrance test होगा दूसरा आपका physical fitness test होगा तीसरा आपका sports certificate के marks तो यह तीनों चीज़ें और इनका केतना केतना weightage है वो मैं आपको बता चुका हूँ स्क्रीन पर आपको दिख रहा है इसके base पर आपका selection होगा तो आए इन तीनों की detail हम लोग जान लेते हैं सबसे पहले हम लोग बात करेंगे return entrance test की तो return test जैसा कि मैं आपको बता चुका हूँ return test आपका 50% का इसका weightage है क्या होगा return test में CUET वाला exam आपको देना होगा उसके registration इस समय चल रहे हैं 12th March last rate है उससे पहले पहले आप अपना online registration करा लीजिए पिछली वीडियो में आपको बता दिया है कि अगर आपको BSC in physical education में admission लेना है यह EPS में तो उसके लिए आपको form fill करते समय क्या subject combination लेना है subject combination को लेकर के थोड़ी confusion रहती है तो पहले मेरी वो वीडियो ज़रूर देखिएगा subject combination वाली और उसके बाद ही अपना CUT का form fill कीजिएगा अगर आपको BSC in physical education में admission लेना है subject combination में कोई गलती बिल्कुल मत करिएगा क्योंकि फिर आप admission नहीं ले पाएंगे तो इस चीज़ का बहुत अच्छे से ध्यान रखिएगा आप लोग ठीक है अब syllabus क्या होगा आपके written test का तो physical education के आप मैं आपको दिखा देता हूँ यह देखे आप screen पर देख सकते हैं यह syllabus मैंने अपने telegram channel पर भी डाल दिया है वहाँ से भी इसकी PDF आप download करके देख सकते हैं तो यह complete syllabus है आपका तो अगर इस syllabus के according आप लोग अपनी preparation करना चाहते हैं हमारा online batch भी जल्दी start होने वाला है तो उस batch को भी आप लोग join कर सकते हैं अब बात करते हैं performance based test की जैसे का मैंने पहले ही बताया performance based test में दो चीज़े हैं आपकी एक sport certificate जिसका weight is 30% है और physical fitness test जिसका weight is 20% है तो sport certificate की पहले हम लोग बात कर लेते हैं अब पहले है sports certificate पर पूरा फिक्स criteria है कि कौन-कौन से लेवल के sports certificate पर आपको कितने कितने marks दिये जाएंगे तो मैं screen पर एक बार आपको दिखा जेता हूँ किस-Kisco level के sport certificate पर कितने- cunningे marks आपको दिए जैंगे आपके पास जिस भी लेवल का sport certificate हो उसके मांक साब को दे दिये जाएंगे accordingly वो कब दिये जाएंगे तो वो आगे का process है लेकिन अभी इस चीज का ध्यान रखेगा आप लोग कि अभी सिर्फ आपको return test पर focus करना है sport certificate आपके पास जो भी है जिस भी मैं inform कर दूँगा और वो process भी बाद में होगा उसका एक अलग से form फिल किया जाएगा CUET से अलग उसका एक CCS का form होता है वहाँ पर आपको अपने sport certificate अप्लोड करना होगा ठीक है तो वो बात का process है अभी के लिए वास इतना जान लिजे कि 30% weightage होगा sport certificate का और कौन से level के certificate पर कितने कितने marks मिलेंगे वो मैंने आपको screen पर दिखा दिया है अब मैं लास्ट चीज आपको बता देता हूँ जो के performance based test में होगी वो है आपका physical fitness test जिसका weightage 20% है physical fitness test में क्या होगा Canadian test होगा Canadian test में क्या-क्या चीज़े आपको करनी होगी तो यह देखे आप screen पर देख सकते हैं तो इसकी detail भी मैं अलग से specific video में दूँगा जिस समय आपका physical fitness stress होने वाला होगा और जिस समय आपके sport certificate का weightage आपको मिलेगा वो सारी details में आपको किसी दूसरी video में अच्छे से समझा दूगा अभी इस video में सिर्फ आपको ये चीज़े समझानी थी कि पूरा process क्या है और अगर आपको admission लेना है तो आपको क्या के चीज़े करनी होगी तो मुझे लगता है mostly आपकी जो confusion थी पूरे process के बारे में वो दूर हो गई है अब last में एक बार में फिर से बता दूँ कि online registration आपके समय चल रहा है 12th March last date है तो आप लोग अपना online registration करा लीजिए registration fees आपको screen पर दिख रही है जैसे कि मैंने पिछली video में बताया था आपको 4 subject सेलेक्ट करने होंगे तो चार subject के साफ से आपके fees आपको screen पर दिख रही है 1500 general category के और other categories के वे आप लोग देख सकते हैं क्योंकि तीन subject नहीं लेने चार लेने हैं तो इस वज़ा से आपके 1500 वाले slot में fees आपको pay करनी होगी ठीक है और subject combination के लिए मेरी पिछली वीडियो आप देखी सकते हैं आई button पर भी मिल लाएगी और वीडियो के answering पर भी मिल लाएगी और वीडियो कहतम कहने ते पहले मैं एप seats भी आपको दिखा देता हूँ कि IGPS में total कितनी seats हैं तो ये screen पर देख सकते हैं 135 seats हैं total category wise कितनी कितनी seats हैं वो भी आप लोग देख सकते हैं तो मुझे लगता है आपके सारे doubt सारी confusion clear हो गई है अभी में कोई doubt है तो comment सब पूछ सकते हैं मुझे कोशिश करूँगा आपके questions का reply करने की कैसी लगी आपके video comments में लेकर सरूर बताएं मिलते हैं नेक्स वीडियो में